दोस्तों, एक ऐसी इमर्जिंग कंपनी जिनका विजन है इंडिया के हर कोने में फ्रेश फ्रूट्स को सप्लाई करने का। रिसेंटली कंपनी BSE SME board से BSE Main Board पे माइग्रेट हुई और उसी वजह से इसकी विजिबिलिटी और क्रेडिबिलिटी कहीं ना कहीं और स्ट्रांग होते हुए दिखी। कंपनी ने जनवरी 2024 में अपने स्टॉक को स्प्लिट किया, दस रुपए की फेस वैल्यू से घटकर हो गई एक रुपए की, और इसका मतलब यह है जिनके पास भी थे एक हजार शेयर्स उनके हो गए दस हजार शेयर्स। और दोस्तों बात करें इनके प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की, तो यहाँ पर apple, orange, pear, kiwi, dragon fruit जैसे कई अनेक हाई क्वालिटी फ्रेश फ्रूट्स देखने के लिए मिलेंगे जो ये कंपनी डायरेक्टली सप्लाई करती है। Company Turkey, Vietnam, South Africa, Greece जैसी कंट्री से फ्रूट सोर्स करती है और इनकी पैकेजिंग और लॉजिस्टिक फैसिलिटीज भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की है। कंपनी अपने फ्रेश फ्रूट सप्लाई करती है ग्रो फेमियो के ब्रांड नेम के अंदर और रिसेंटली इनमें दुबई में एक होली ओन्ड सब्सिडरी भी क्रिएट की है एलिमेंचर्स फूड स्टफ ट्रेडिंग एलएलसी के नाम से। काफी इंटरेस्टिंग बिजनेस के अंदर कंपनी कामकाज कर रही है। कंपनी का स्टॉक प्राइस भी पॉकेट फ्रेंडली है। सारे स्टेटिस्टिक्स समझेंगे, बने रहिए मेरे साथ। शुरू करते हैं, आइए मिलकर सीखते हैं। तो दोस्तों आज की इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में जिस कंपनी को मैं रेफर कर रहा हूं उसका नाम है Growington Ventures India Ltd. Company का बीएसई स्क्रिप कोड है five three nine triple two। इस इंफॉर्मेशन को यूज करके अगर आप चाहे तो इस कंपनी को अपने वॉच लिस्ट पर लगा सकते हैं। पचासी करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। जिस समय मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ पांच रुपए सत्ताईस पैसे पर कंपनी के स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। फिफ्टी टू वीक हाई की बात करें तो तेईस रुपए साठ पैसे का रहा है और फिफ्टी टू वीक लो चार रुपए अस्सी पैसे का रहा है। स्टॉक का पी अड़तालीस का है। फूड सेगमेंट के अंदर कामकाज करने वाली जो भी कंपनी आप देखोगे उसमें कहीं ना कहीं काफ़ी रीजनेबली प्लेस्ड है। वैल्यूएशन पर्सपेक्टिव से अगर आप पी की बात करें और यहाँ तक 52 वीक लो के आसपास ही इस कंपनी का स्टॉक आपको अवेलेबल भी मिल रहा है इस महंगे मार्केट कंडीशन में भी। बुक वैल्यू एक रुपये बीस पैसे की है। किसी प्रकार का डिविडेंड एक्सपेक्ट ना करें दोस्तों। हालांकि कंपनी पूरी तरीके से डेट फ्री है, लेकिन एक इमर्जिंग कंपनी अपने प्रॉफिट्स को री इन्वेस्ट करते हैं ताकि अपनी ग्रोथ को अच्छे तरीके से अचीव भी कर पाए। आर ओ सी आर ओ ई आप देखोगे दोनों ही पॉजिटिव है। एक रुपए की फेस वैल्यू है, क्योंकि जैसे मैंने इंट्रो में कहा कि पहले ये दस रुपए की थी और इकतीस जनवरी 2024 रखी गई थी रिकॉर्ड डेट। वहां पर जिनके पास भी स्टॉक्स थे तो उनके दस टुकड़ों में स्टॉक्स जो है वो डिवाइड हो गए और दस के मात्रा में ही मल्टीप्लिकेशन में वो स्टॉक्स बढ़ भी गए। यहाँ पर एक वर्ष के रिटर्न्स हालांकि इतने अच्छे नहीं रहे हैं, लेकिन अगर आप टेक्निकल्स को देखोगे तो कहीं ना कहीं जो ये वॉल्यूम बनता हुआ दिख रहा है, ये बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स जो आप देख पा रहे हो, ये हो सकता है कहीं ना कहीं कंपनी के स्टॉक को एक नई चाल दिलाने में काफ़ी सक्सेसफुल रहे, क्योंकि एक ऐसा मौसम रहता है दोस्तों जिसके बाद ही फ्रूट वाली जो डिमांड है पूरी वो कहीं ना कहीं और ज़्यादा पॉपअप होती है और उसमें ऐसी इमर्जिंग कंपनीज अच्छा प्रॉफिट मार्जिन भी कमा सकते हैं। और इन्होंने ये प्रूव भी किया। अगर आप इनके एनुअल नंबर्स को देखोगे तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो मार्च 2024 में 30 करोड़ से भी ज़्यादा की सेल्स कंपनी ने रिपोर्ट की थी और पिछले वर्ष यानी कि मार्च 2023 में ये 20 करोड़ से भी कम की थी।
नेट प्रॉफिट की बात करें तो पौने दो करोड़ से ज़्यादा का नेट प्रॉफिट कंपनी ने मार्च 2024 में रिपोर्ट किया है और पिछले वर्ष ये मात्र सवा करोड़ रुपए के आसपास का था। तो यहाँ पर भी एक बहुत ही तगड़ा जंप आपको देखने के लिए मिल रहा है, जो एक इमर्जिंग कंपनी के हिसाब से अगर हम देखें तो एक काफी बड़ा नंबर, एक बड़ा डिफरेंस आपको देखने के लिए मिल रहा है। कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ को अगर आप देखोगे तो तीन वर्ष के नंबर है 236% के। कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो तीन वर्ष के कंपाउंडेड नंबर है 200 परसेंट के आसपास के। और स्टॉक प्राइस सीएजीआर की बात करें तो 92 परसेंट का है थ्री इयर्स के टाइम फ्रेम में अगर हम देख रहे हैं तो, तो अब भी एक बहुत बड़ी यहाँ पर मुझे गैप दिख रही है। वही गैप शायद ये जो वॉल्यूम होता दिख रहा है वो फिल करते हुए भी आने वाले समय में दिखा दे सारे निवेशकों को,
जिसके चलते हो सकता है स्टॉक डबल भी हो जाए।
ऐसा मेरा अनुमान है। आरओई अगर आप देखोगे तो ये भी आपको पॉजिटिव देखने के लिए मिलेगा। शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी कोई मेजर दिक्कत आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। आप देख पा रहे हो 42 परसेंट के आसपास प्रमोटर्स की होल्डिंग है और बाकी की जो होल्डिंग है वो पब्लिक के पास है, तो प्रमोटर्स के पास भी एक अच्छी हैंडसम क्वांटिटी पड़ी हुई है। और जिस हिसाब की ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज है इस बिजनेस में, उसी को देखते हुए कंपनी की मैनेजमेंट ने एक्सपांशन प्लान भी तैयार किए हुए हैं, जिसके चलते कंपनी ने कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी को तो लीज किया ही हुआ है, उसी के अलावा फ्रूट प्रोसेसिंग और पैकेजिंग यूनिट्स को भी सेटअप कर रही है नवी मुंबई की एमआईडीसी एरिया में। इनका जो एम है दोस्तों वो Reliance big basket, Godrej fresh और भी ऐसी कंपनीज के सप्लाई चेन पार्टनर बनने का है और फ्रूट्स के साथ साथ स्पाइसेस पाउडर भी अपने ही इसी ब्रांड नेम के अंदर वो सप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों रोटी, कपड़ा, मकान और ये जो फ्रूट वाला सेगमेंट है ये भी आज के डेट में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हर इंसान के ज़िंदगी में और रोज़मर्रा के जीवन में इंसान इसे बाय करता हुआ दिखता है, कंज्यूम करता हुआ दिखता है, जिसके चलते मुझे लगता है ये बिजनेस काफ़ी यूनिक है, इसमें पोटेंशियल बहुत अच्छा है और जिस हिसाब के कंपनी के नंबर्स रहे हैं मुझे कहीं ना कहीं ऐसी फील आ रही है कंपनी राइट ट्रैक पर चल रही है और अपने ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज के माइलस्टोन्स को पीरियोडिकली टिक करते हुए भी दिख रही है। लेकिन ऐसा मेरा मानना है, आप इसे किसी प्रकार की बाय सेल की रिकमेंडेशन ना समझिएगा। पॉकेट फ्रेंडली स्टॉक है, अच्छा पोटेंशियल देखा, 52 वीक लो के आसपास है, सेल्स और प्रॉफिट के कंपाउंडेड नंबर्स के हिसाब से स्टॉक प्राइस में अभी भी गैप है, इसी वजह से मैंने इसे कवर किया है। आपको किसी भी निवेश का जो फैसला है वो केवल और केवल रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर के सलाह से ही लेना है। मैं केवल इन्फॉर्मेशन और एजुकेशनल पर्पस के लिए आपके साथ कॉन्टैक्ट बनाता हूँ। ये कंटेंट पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, आपके सवाल है, सुझाव है उन्हें नीचे कमेंट्स में लिखें। पर्सनल फाइनेंस से रिलेटेड वीडियोस देखना पसंद है तो तुरंत मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरे आने वाले सारे वीडियोस का अपडेट आपसे मिस बिल्कुल भी नहीं होगा। तो रखते हैं वीडियो को इतना ही, करते हैं कंक्लूड। जल्द मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और दूसरी वीडियो में, लेकिन तब तक अपने हेल्थ का और वेल्थ का जरूर अच्छे से ख्याल रखिएगा।